Hello guys, welcome back to my new videos. में बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में। अगेन एक और दिन हमारा मार्केट फ्लैट क्लोजिंग दे दिया है। देखो आज का मार्केट और कल का मार्केट थोड़ा सा हम देखेंगे और देखेंगे क्या सिमिलैरिटी है और क्या सिमिलैरिटी नहीं है। जाएंगे टेलीग्राम पर, आज क्या काम हुआ। आज सिर्फ दो ट्रेड दिए गए, ट्रेड और भी दिए गए लेकिन वो ट्रिगर ही नहीं हुए। तो पहली ट्रेड में हमको मिलता है एसएल 20 पॉइंट का, दूसरी ट्रेड में हमको 100-150 पॉइंट का मिलता है टारगेट। एंड ये जो ट्रेड था ये था हमारा कॉल साइड का पहला, और दूसरा जो ट्रेड था वो था हमारा पुट साइड का, जो कि मैंने पहले दिया था अपने मेंबर्स को। ट्रिगर काफ़ी लेट हुआ, उसके अलावा कुछ भी काम आज के दिन नहीं हुआ। अब बात करेंगे NIFTY 50 की। पिछले दो दिन का यहाँ पर आपको चार्ट दिखाऊंगा और इसमें हम थोड़ा सा सिमिलैरिटीज़ देखने की कोशिश करेंगे और फिर आगे का प्लान बताऊंगा। देखो मार्केट में कल मैंने क्या बताया था आप लोगों के कि कल पुट साइड में हम लोग प्लान करेंगे, बट मार्केट ने आज क्या किया। देखो यही पॉइंट होता है हमेशा जानने का कि मार्केट हमेशा आपके अकॉर्डिंग नहीं चलता है। आपका व्यू सही हो उसके बाद भी हो सकता है कि आपको ट्रेड ना मिले। अब यहाँ पर देखो हमने ये वाला ट्रेड बनाया था, अच्छा बना, ये वाला ट्रेड बनाया, अच्छा बना, और इसमें हमारा एक एसएल चला गया था। व्यू हमारा क्या था, व्यू था हमारा डाउन साइड का। क्या मार्केट डाउन साइड ही है? जी हाँ बिल्कुल है, बट क्या मार्केट ने हमको टारगेट दिया? नहीं दिया। कल की बात करें, मार्केट ओपन होता है यहाँ पर। आज की बात करें तो मार्केट ओपन होता है यहाँ पर। उसके बाद मार्केट क्या करता है, अपने सपोर्ट एरिया के आसपास से एक बुलिश पैटर्न फॉर्मेशन करता है, लेकिन मार्केट ऊपर के लेवल्स पर सस्टेन नहीं कर पाता और मार्केट धीरे धीरे पूरे दिन डाउन आता है। आज के दिन क्या किया मार्केट ने, मार्केट ओपन होता है, वापस से ट्राई करता है ऊपर जाने का, लेकिन वापस से सेम चीज़, कल मार्केट ये आया था नीचे और उसके बाद ये हो गया था साइडवेज। ठीक है, अब आज की अगर हम बात करें तो मार्केट ये आया नीचे और ये हो गया साइडवेज। अब साइडवेज मार्केट की रेंज क्या थी आज के दिन में, कहाँ पे ट्रेड बन सकता था, कहाँ पे मार्केट ने ट्रैप किया। तो इस रेंज की बात करें तो चौबीस हज़ार नौ सौ तीस से लेके चौबीस हज़ार नौ सौ साठ सत्तर तीस चालीस पॉइंट में मार्केट घूमा है ग्यारह बजे से लेके तीन बजे तक। इसी चक्कर में आज यहाँ पे कोई ट्रेड प्लान नहीं हो पाया। मॉर्निंग में क्यों ट्रेड प्लान नहीं हुआ उसके पीछे का भी रीज़न बता देता हूँ। देखो मार्केट ने यहाँ पर आप लोगों को विक्स बनाई है। जब ऐसी विक्स बनती है तो मैं मार्केट को थोड़ा अवॉइड करता हूँ जब तक कोई अच्छा मूव नहीं आता है, एटलीस्ट तब तक। लेकिन हमको एक अच्छा मूव देखने को नहीं मिला। मार्केट क्या करता है, डे हाई के ऊपर निकलता है, कॉल साइड में यहाँ पे लोगों को ट्रैप करता है और मार्केट यहाँ से पुट साइड में फॉल कर जाता है। ये एक अपॉर्चुनिटी थी जहाँ पर पैसा बन सकता था छोटा मोटा, इसके अलावा कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी और हमने ये अपॉर्चुनिटी नहीं पकड़ी। एज सिंपल एज that. हर दिन हमारा दिन नहीं होता है, so it's fine, no problem. अब बात करें कल क्या हो सकता है, कल क्या नहीं हो सकता है, तो यहाँ पर एक ये ट्रेंड लाइन मुझे देखने को मिल रही है, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। तो हमारा प्लान कुछ ऐसा हो सकता है मंडे के लिए। हम ये रेजिस्टेंस के ऊपर निकलेंगे, पुल बैक लेंगे, साथ में हमें ये एरिया भी निकालना है, यानी कि 25,000 के ऊपर जैसे ही हम आएंगे उसके बाद हम कॉल साइड में ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ठीक है, 25,000 इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, हमारे लिए रेजिस्टेंस बना हुआ है, उसके ऊपर निकलना पड़ेगा मार्केट को। बट अगर हम बात करें डाउन साइड की तो हमारे लिए 24,901 हमारा सपोर्ट एरिया है, उसके नीचे ही हम पुट साइड के लिए प्लान करेंगे। तो आपको लेवल्स पता चल गए। जब तक हम 25,000 के ऊपर नहीं निकलते कॉल साइड प्लान मत करो, 24,900 के नीचे नहीं निकलते तब तक पुट साइड प्लान ना करो। एंड बाकी तो आपको सब कुछ टेलीग्राम पर देखने को मिलेगा। सो जाओ और ज्वाइन करो टेलीग्राम को, link is in the description. Channel को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो एंड जो क्वेश्चन है वो मेरे से अपना पूछ लो। बाकी बात है बैंक निफ्टी की वीडियो में करेंगे। Thank you so much.